और मैं कल नहीं जा पाया तो मेरे पास I still have a chance और मैंने ये अपना जो है वो इसलिए connection flight रखी थी कि आगे मेरे पास थोड़ा सा time ऐसा मौझूद हो कि अगर मुझे रोक लिया जाए तो मैं दुबारा ट्रेवल करके अपनी जो हज़वली flight है उसको पकड़ सको तो मेरे पास अभी chance है और मैं दुबारा आजवरी flight पकड़ूँगा और जाओंगा और मुझे मौका दिया जाए कि मैं जाके हज करूँ मैं 2022 में नहीं करने दिया मुझे गिरफतार कर लिया 2023 में मैं एगवा हो गया नहीं करने दिया अब 2024 में फिर ECL में डाम डाल दिया मैं ट्रावल करने गया फिर मुझे वापिस भेज दिया तो मैं रोज जाओंगा जब-जब मुझे मौका मिलेगा और कोशिश करता मैं वहाँ पहुंच जाओं और हज़ कर सकूँ तो जो लोग रोक रहे हैं ना वो सिर्फ कुराने पार्ग में पढ़ें और हदीश में पढ़ें कि इस रोकने का अजाब और गुना क्या रो ये लीगल मैंटर्स हैं तो उन्होंने बियान कर दिये प्लिटिकली आपको क्या इसका बहुत सक्त अजाब है और बड़ी सक्त सजा है आप बैतुल्ला से और उसके तवाफ से नहीं रोख सकते मुसल्मानों को और जाबर हुकमरान का लफ़ इस्तमाल किया गया कि जालिम हुकमरान एक हदीश के अंदर सुरह एन्फाल में भी मैं पढ़ रहा था शायद आ करूंगा इन्शादा ये तो मेरा इमान है कि मेरा अल्ला मुझे बुला रहा है और मैं चला जाओंगा अब ये इस तरह रोकने से ये रुकावटें डालने से बजाए इसके के मुझे द्वाइं दे के रुकसत करें मेरे ख्याल में अपने लिए गुना कमा रहे हैं जो दाला गया जो मेरे पास इन्फ्रमेशन है एसल में मेरा नाम सणडे को डाला गया अब आप सारे साες हैं किया सटे को कोई केबिनेट मिटिंग होई या कोई के एजिंड़ा के ओपर मेरा नाम मवजूद था तो इसल में नाम कैसा गया वह तो डली नहीं सकता वे पहले निक और मैं कल नहीं जा पाया तो मेरे पास I still have a chance और मैंने ये अपना जो है वो इसलिए connection flight रखी थी कि आगे मेरे पास थोड़ा सा time ऐसा मौझूद हो कि अगर मुझे रोक लिया जाए तो मैं दुबारा ट्रेवल करके अपनी जो हजवली flight है उसको पकड़ सको तो मेरे पास भी chance है और मैं दुबारा आज वरी flight पकड़ूँगा और जाओंगा यहां से हम मैंने अब कल के लिए टिकेट लिया हुए और जो कल वाला टिकेट है वो भी हमने दुबारा जबारा करवा दिया कि जनाब एरे पास चांस है मुझे कल दुबारा रुवाना किया जाए और मुझे मौका दिया जाए कि मैं जाके हज करू 2022 में नहीं करने दिया मुझे गिरफतार कर लिया 2023 में मैं एगवा हो गया नहीं करने दिया अब 2024 में फिर ECL में डाम डाल दिया मैं ट्रावल करने गिया फिर मुझे वापिस भेज दिया तो मैं रोज जाओंगा जब जब मुझे मौका मिलेगा और कोशिश करता रहूंगा कि मैं वहाँ पहुंच जाओं और हज कर सकूँ तो जो लोग रोक रहे हैं ना वो सिर्फ कुराने पाक में पढ़े और हदीस में पढ़ें कि इस रोकने का अजब और गुना क्या इमरान रियास साब बाहर जाकर साओधी अरब जाकर आप ऐसा क्या कर सकते या करेंगे जिसकी वज़ से आपको नहीं अलाओ किया जा रहा है मुझे नहीं समझ आ रही यह नहीं यह तो मेरे अपने दमाग में यह समयाद हैं जो आपके दमाग में हैं अब मुझे नहीं समझ आ रहा है वो तो देखें जो जो आप जितनी भी आपकी ड्यूटीज है या आपके अरकान है वो तो आपको पूरे करने ना हज के मनासिक तो वो तो आपको पूरे करने है इम्राणाईासभ क्या समचते हैं कि साफ़ क्यों बात सुन लेना देखें अब जो फरहाद के साथ हो रहा है या जो बाकी साफियों के साथ हो रहा है आरिफ अमीद भटी साब की अभी नौकरी चली गई कुछ और साफियों के साथ भी प्राप्लम्स हो रहे हैं पाकिस्तान में बहुत सारे साफियों के साथ कभी कोई गिरफतार कर लिया जाता है कभी किसी पे मुकदमा दर्च किया जाता है सिंध में एक और साफियों उनको गोलिया लगी है नसुरल्ला साथ जो है वो शहीद होगे है एक और सहाफी के अबर पक्तूलगा में शहीद होगे है तो सहाफियों के लिए पाकिस्तान में हालात असान नहीं है वो हर गुजरते दिन के साथ मुश्किल होते जा रहे है प्रेशनर बढ़ता जा रहा है और जो सोशल मीडिया के उपर सहाफत करते हैं लोग उनके लिए और ज्यादा मुश्किलात पैदा हो रही है कुछ नए टैक्सिस कह रहे हैं कुछ नए पाबनिया कह रहे हैं कुछ नए कवानीन कह रहे हैं ये जो सारी चीज़े हो रही है ये एक्चुली गला दबाने की कोशिश हो रही है उन आवाजों का जो आवाजें वो बात नहीं कहती है अपनी जबान से जिस बात को एक्सपेक्ट किया जाता है ये का जाता है ये बात आप करें और हमारी फेवर में बात करें तो जो इस वक् इस हकूमत के कंट्रोल में है वो कुछ ना कुछ करके सहाफियों को कंट्रोल पूरी तरह से करने की कोशिश कर रही है लेकिन यह माजी में हो नहीं सका डिक्टेटर भी नहीं कर पाए तो अब कैसे होगा यह मुझे समझ नहीं आ रहे हैं तो अब घर से निकले तो आपको किसी से मिलने जा रहा हूं उसको मिल पाऊंगा नहीं मिल पाऊंगा 50-50 है एरपोर्ट जा रहा हूं मैं ट्रेवल कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा 50-50 है क्यूंकि जिन जिन हालात में हम जी रहे हैं ना उसमें कोई भी चीज आप कनफर्म नहीं कर सकते चीजों में शूरट है कि 50-50 है तो रोड़े का फिर अगर आपको रोक लिए तो मैंने का मैं सर्प्राइज नहीं होंगा उसमें क्यूंकि वो इतनी सारी चीजे मैंने देखी है तो वो मुझे अब वो उस तरह से सर्प्राइजिंग एलिमेंट जो है वो अब नहीं है जासे पहले होता था सिस्टम से को या गिला शुपा है? सिस्टम को ठीक करें गेंगये? तो ठीक करेंगे। सर, सुप्रीम कोट में आज मखसूस में सिस्पू से मतालिक कैस है, क्या समझते हैं। हारने वालों को नहीं मिलने चाहिए। देखें, उसूल एक तो फिक्स होना चाहिए। लोगों ने जिसके खिलाफ वोट दिया, उसको तो नहीं मिलने चाहिए। मुझे मुलाना फद्राइमान साब पर हैरत होती है, एक तरफ वो कह रहे हैं, धांदली हुई है, हम हुगोमत को नहीं मानते, हम इस नजाम के खिलाफ लड़ेंगे, दूसरी तरफ वो मकसूस में शिस्थे जो किसी और जमात की जीती हुई है, वो ऐलेक्शन कमिशन ने दे किसी के मानने वाले हैं, हम हारे हैं जहां से, वहां की मकसूस नशिस्थे हम क्यों ले लें, पीमलन कह देती, चले इन दोनों ने नहीं कहना था, तो एमकेम कह देती, उसकी तो वो जीती हुई भी बहुत मश्पूक है, अजब उसने भी नहीं कहा, तो फदल रहमान साब तो दिमांड है कि फुल कोट बनाया जाए, और बाकी इससे मिलते जलते दीगर केसी ने उनमें भी दिमांड है कि फुल कोट बनाया जाए, अब इस केस में बन गया है, तो उमीद करते हैं बाकियों में भी बनेगा, अचा, इमरान रियास साब, खान साब जेल के अंदर से बार करने करने की कोशिश कर रहा है। कुछ लोग अपनी they are काम करते हैं, इससे होड़धा पीठे भी हा जाते हैं लेके जो लोग इम्राइब गान झारिकान को मिलते हैं, वग ये कहते हैं उनमें तो बहुत अनर्जी है. और वह अमने हवाँ भर के भीजते हैं, करके जा कि अपना अपनी अग्रेसिव सियास्त करो क्योंकि जितनी बुरी इस वक्त गवर्नस की सुर्टेशाल है अगर इसका अश्रे अश्री अश्रीर भी किसी गवर्मेंट का होता तो अपोजीशन उसका जीना हराम कर देती लोग जतने तंग हैं जिस तरह के बेल आ रहे ह जितनी महिंगाई बढ़ गई है जितनी सुर्टेशाल खराब है गुर्बत है विरुस्गारी है ये जितनी चीजें खराब हुई है महीशत में इसका इंपक्ट आम आदमी पर पढ़ रहा है कोई भी प्लिटिकल पार्टी कभी ऐसा मौका जाया नहीं करती मेरे खाल में इम जलसी तरीके इंसाफ की पहले नहीं थी तो ग्रैजुली शायद वो अपने आपको सिस्टम का हिस्सा बना रहे हैं अब कुछ नुक्ता नदर से आप देखें तो ठीक भी है लेकिं डूसरी तरफ आप देखें तो इमरान खान साब जो चारह है ये उस तरह भी नहीं हो रहा अच्छा इमरान रिया साब ये बता दीजेगा कि शेर अफजल मर्वत साब जो पहली यहां पे जलसे किया करते थे तो काफी क्राउड के कठा करते थे अब वो यहां पे नहीं है बलकि दुबई में थे गुजश्टा रोज तक जो इतला थी और अब भी जलसों जलूसों के रिवे कहा गया है आपको लगता है कि बाकी जो रहनमा हैं वो उससे तरह से क्राउड एकठा कर पाएंगे जलसे जलूस के लिए या कि नहीं देखे क्राउड तो कोई भी कठा कर लेगा इमरान खान साब के लिए है शेर अफजल मरवत ने बड़ी दिलेरी के साथ अपनी पार्टी को लीड किया था और मुश्किल टाइम पे किया था अभी उनके सतारे गर्दिश में है और उनको खुद पार्टी नहीं थोड़ा प्रब्लम नहीं है यह जो साओधी अरब वहला स्टेटमेंट है यह उनके गले पड़ा तो अब कुछ अरसे के लिए शायद वो भी इस सारे गेम से आउट रहेंगे लेकिन वो हमेशा आउट नहीं रहेंगे मुझे ऐसा लगता नहीं है सर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो आप क्या समयते हैं अस्मान बुस्दार के मकाबले में या परवेज खटक या बाकी जो वजिर खटक ने तो एक्सेटिनल काम किया था जब वो वजिर खटक ने थे और काम करके भी दिखाया है तो बाद में वो पाटी छोड़ गए उन्होंने इमरान खान साथ के साथ वफादारी नहीं की वो चीजे अलग है लेकिन ये सब बानते हैं कि परवेज कटक के दोर में जो उन्होंने किया उसकी बुनियाद पर फिर ये मॉडल पूरे पाकिस्तान के अंदर आया तो अलेक्शन जीत के 2018 में तो अली अमीन गंडापूर को आप उस्मान बुज़दार से और मेमूद खान से आप कंपेर नहीं कर सकते हैं वो रियल पुलिटिकल वरकर है मार खाके है वो एक लंबी स्ट्रगल है पुलिटिकल को सियासत को और सियासतदानों को समझते भी है और उन्होंने फदल रह्मान जैसे तकड़े सियासतदान को बार बार अलेक्शन हराया है डेमोक्रेट भी है तो अली अमीन गंडापूर चीज़ों को प्लिटिकली भी बेतर एंडल कर सकते हैं और गबर पक्तूल का से ऐसी कुछ चीज़ें आ भी नहीं रहीं जिनको आप पॉइंट आउट करके कहें कि यह बुरा हो रहा है। प्लिटीम में जाकर आगाह करेंगे शवाश्रीफ साथ को नहीं बताएंगे। यह लैक आफ कॉडिनेशन था जो मुझे जाती दोर पर लगता है कि शायद शवाश्रीफ साब को इस काबिल नहीं समझा गया कि उनको भी इन्फॉर्म किया जाए अपने फैसले से और यह सु करेंगे आंगे चर venue जो वर्तवार कि शवाश्रीफ का वर्तव परकर प्रेटों पर यह आइंडल्ज आगे ग करेंगे श्रप रुगोट।